नमस्कार, BCN NEWS की प्रदेश की खबरों में मैं भाग्यश्री आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। फिरोजाबाद के थाना फरिहा के पुराने कैंपस में एक होमगार्ड ने फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है। घटना की सूचना पर पुलिस अधीक्षक व तमाम फोर्स थाना फरिहा में मौजूद है। पुलिस अधीक्षक अजय कुमार पांडे ने शव को पोस्टमार्टम के लिए जिला अस्पताल भेजा है। वहीं मृतक होमगार्ड बैंक ऑफ इंडिया में ड्यूटी करने के बाद घर जाने के लिए थाने में अपनी एंट्री कराने आया था, लेकिन मृतक घर नहीं गया और फरिया थाने के पुराने कैंपस में एक कमरे में जाकर फांसी के फंदे पर लटक गया, जिसकी मौत हो गई है।
फील्ड यूनिट को भी बुला लिया गया है। फील्ड यूनिट और इनके परिवारीजनों के सामने फंदे को वहाँ से फंदे के से उनकी बॉडी को, मृत शरीर को उतारा गया है। आगे की कार्रवाई की जा रही है, जांच पड़ताल की जा रही है। अब इनके मृत शरीर का पोस्टमार्टम डॉक्टरों के पैनल से वीडियोग्राफी के अंतर्गत कराया जाएगा। परिजनों से पूछताछ में जानकारी मिली है कि पिछले कई सालों से इन मृतक होमगार्ड दो सौ छप्पन राकेश बाबू का की मानसिक बीमारी का इलाज आगरा के एक डॉक्टर साहब हैं ईशु गर्ग, उनके यहाँ हो रहा था। तो इस प्रकार की एक दुखद घटना यहाँ पे हुई है। आगे की कार्रवाई कराई जा रही है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट और उसके आने के बाद और भी चीज़ें जो भी होगा उसके हिसाब से आगे की कार्रवाई की जाए।
BCN NEWS के लिए फिरोजाबाद से मोनू जैन के साथ रिहान अली की रिपोर्ट। फिरोजाबाद में आज मेडिकल कॉलेज जिला अस्पताल में corona की जांच के लिए सेना में भर्ती होने वाले अभ्यर्थियों का सैलाब उमड़ा। उत्तर प्रदेश के जनपद फिरोजाबाद में आज मेडिकल कॉलेज जिला अस्पताल में corona की जांच के लिए सेना में भर्ती होने वाले अभ्यर्थियों का सैलाब उमड़ उठा। एक खिड़की की वजह होने से खिड़की का शीशा भी टूट गया। वहीं पहुंचे समाजवादी पार्टी के MLC doctor Dilip Yadav medical college जिला अस्पताल पहुंचकर सेना में जा रहे भर्ती में अभ्यर्थियों को समझा बुझाकर एक काउंटर की जगह दो काउंटर लगवाए गए एवं लाइन लगवाकर बारी बारी से corona की जांच कराई गई। वहीं समाजवादी पार्टी के एमएलसी डॉक्टर दिलीप यादव ने मीडिया को जानकारी देते हुए बताया कि हमने सीएमएसआर के पांडे जी से बात कर शाम तक जांच कराई गई। साथ ही साथ बताया कि आगरा में सेना भर्ती 15 तारीख से लेकर 20 तारीख को होने जा रही है। सभी जनपद फिरोजाबाद के तहसील के सेना में भर्ती होने के लिए कई महीनों से भाग दौड़ कर रहे हैं। अभ्यर्थियों को पूरी तरह corona की जांच कराई गई है। BCN NEWS के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली के साथ शुभम जादौन की रिपोर्ट। फिरोजाबाद के शिकोहाबाद में फैक्ट्री मालिक की ऑफिस में घुसकर आधा दर्जन बदमाशों ने तमंचा लगाकर डेढ़ से दो लाख रुपए लूटकर लुटेरे बाइक से फरार हो गए। थाना के एटा चौराहा के पास तेल मिल राहुल ब्रेड कंपनी के मालिक शीलेंद्र सिंह अपनी ऑफिस शाम सात बजे बैठे थे। तभी तीन बाइक पर छह अपराधी घुसा और कनपट्टी पर तमंचा लगाकर गोली मार देने की धमकी देने लगे। दोनों कनपट्टी पर तमंचा लगाकर चाबी अपने कब्जे में लेकर अलमारी में रखे डेढ़ से दो लाख रुपए लेकर फरार हो गए। सूचना पर पुलिस के साथ वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अजय कुमार, सीओ बलदेव खनेड़ा मौके पर पहुंचे और पुलिस को जांच कर कार्रवाई के आदेश दिए।
ये हमको सूचना मिली थी पुलिस को कि एक बेकरी की दुकान के हैं शीलेंद्र सिंह, वो दुकान पे बैठे थे और चार लोग आए हैं और उनसे करीब एक लाख से डेढ़ लाख के बीच में कुछ धनराशि लूट कर ले गए हैं। इस सूचना पे हमारी टीम यहाँ आई हुई है, मौका मुआयना कर लिया है, के बयान ले लिए हैं।
BCN news के लिए फिरोजाबाद से रिहान अली के साथ शुभम जादून की रिपोर्ट। BCN news की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से ऐसे ही हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए BCN news. नमस्कार।